हेलो फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम है अमसा जुएना।
हाय फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम है अरहम जवाद।
हम दोनों ब्रदर एंड सिस्टर है। आज ये ब्रदर एंड सिस्टर आपके लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लाए हैं, जिसका नाम है ब्रेन। आज हम लोग ब्रेन का मॉडल बनाएँगे, बनाते हैं। इसके लिए हम लोग ले, ले लिया है फ्लोर। फ्लोर का हम लोग डो बना देंगे, यानी हमारे आटे का डो बना देंगे। थोड़ा सा कलर ऐड कर दीजिए। हम लोग ने यहाँ पे थ्री कलर्स बनाए हैं। वो थ्री कलर्स है
Red dough blue dough green dough.
ये थ्री कलर्स का हम लोग ने डो बनाया है। ये देखिए जी थ्री कलर्स। अभी हम लोग अच्छे से रोल कर देंगे फ्रेंड्स, ताकि हम लोग ग्रूव्स बनाए। ये देखिए रेड ग्रूव्स हम लोग ने बनाए हैं। अभी ब्लू ग्रूव्स कुछ ऐसे आप लोग बना दीजिए। स्नेक्स की तरह बनाना, बिल्कुल राउंड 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 राउंड। ये देखिए हम लोग ने ब्लू डो बना रहे हैं अभी राउंड राउंड रोल कर रहे हैं अच्छे से। और ये है हमारे ग्रूव्स। साइड में रख देंगे हम लोग। एंड अभी हम लोग बनाएँगे ग्रीन कलर के ग्रूव्स। ग्रीन कलर के ग्रूव्स हम लोग मेडुला को यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स, मैं आप लोग को बता देती हूँ, ब्रेन थ्री पार्ट्स पे डिवाइड होता है और longest part of the brain is called cerebrum और छोटे ब्रेन को हम लोग बुलाते हैं सेरिबेलम और मेडुला को हम लोग ब्रेन स्टेम भी बुलाते हैं। मेडुला कनेक्ट करता है स्पाइनल कॉर्ड टू ब्रेन। हम लोग अभी ये ग्रीन ग्रूव्स मेडुला के लिए बना रहे हैं और ब्लू ग्रूव्स सेरिबेलम के लिए एंड रेड ग्रूव्स सेरिब्रम के लिए। एंड अभी हम लोग ग्रूव्स को स्टिक कर देंगे। कुछ इस तरीके से आप लोग लगा दीजिए ग्रूव्स को।
बिल्कुल zigzag zigzag zigzag. And मैं आप लोग को सेरिब्रम के बारे में बताती हूँ। It receives messages from the sense organs and send back messages about what has to be done. The cerebrum is the center of learning, memory, intelligence and reasoning. Okay friends, and ये largest part of the brain है। मैं आप लोग को सेरिब्रम कैसे वर्क करता है उसका एक एग्जाम्पल दूंगी। एग्जाम्पल है जब हम लोग हमारे एक सेंस ऑर्गन यानी हमारे आईज को देखते हैं। एग्जाम्पल एक फ्लावर ले लीजिए। हम लोग जब फ्लावर को देखते हैं ना, हम लोग इसे आइडेंटिफाई कैसे करते हैं? हम लोग जब फ्लावर को देखते हैं ना, हमारे आईज से आईज से नर्व्स जॉइन होते हैं और वो नर्व का नेम है ऑप्टिक नर्व और ऑप्टिक नर्व ब्रेन स्टेम यानी मेडुला से एंड सेरिब्रम सेरिबेलम से कनेक्ट है। एंड सेरिब्रम हमें हेल्प करता है आइडेंटिफाइंग के लिए। हमें पता चलता है कि हाँ वो एक फ्लावर है, कुछ ऐसे। एंड आईज का ऑप्टिक नर्व डायरेक्टली ब्रेन को अटैच्ड है। वही आप लोग एग्जाम्पल ले लीजिए हमारी स्किन। अगर हम लोग किसी चीज चीज़ को टच करते हैं, लाइक हमारी बुक को हम लोग टच करते हैं, तो हमें फील कैसे होता है? हमारा एक सेंस ऑर्गन यानी कि स्किन, स्किन काम करती है एंड स्किन जॉइन होते हैं नर्व से एंड नर्व जॉइन होते हैं स्पाइनल कॉर्ड से एंड स्पाइनल कॉर्ड जॉइन होता है मेडुला एंड मेडुला जॉइन होता है सेरिब्रम एंड सेरिबेलम से। सेरिब्रम हमें आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। ओके फ्रेंड्स, आप लोग को समझने तो आ गया होगा, है ना? एंड सेरिब्रम हमें लर्निंग करने में, मेमोरी और इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में भी हेल्प करता है फ्रेंड्स। ये देखिए जी, हमारा सेरिब्रम कुछ ऐसा लग रहा है। हम लोग ने बनाया है ना रेड कलर के आटे से डो, वही हम लोग ने ग्रुप्स की तरह यूज किया है। बहुत इजी है ना ब्रेन का मॉडल बनाना, तो आप लोग भी ज़रूर बनाना। ओके एंड फ्रेंड्स, अगर आप लोग को और इंटरेस्टिंग टॉपिक चाहिए हम ब्रदर एंड सिस्टर की तरफ से, तो आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना ना भूलना। और क्या करना है और हम
शेयर करना है बेल आइकन बटन को क्लिक करना है।
और हाँ फ्रेंड्स, आप लोग को share and bell icon button को क्लिक करना है एंड कमेंट करना कि आप लोग को हमारा ब्रेन मॉडल कैसे दिखा है।
मुझे तो बहुत अच्छा दिखा brain मॉडल। ये आप लोगों को बताता है और आप लोगों को हेल्प करता है ना brain, और वही brain रियल दिख रहा था मुझे तो। ये brain रियल तो लग रहा है ना friends? Friends, मैंने ना बहुत मेहनत से बनाया है, तो आप लोग लाइक ज़रूर करना, ओके? और मेरे हैंड्स देखिए पूरे रेड रेड हो गए हैं, तो आप लोग समझ ही सकते हो मैंने कितनी मुश्किल से इसे बनाया है। ये देखिए हमारा सेरिब्रम रेडी हो गया है, बहुत अच्छा दिख रहा है, है ना? और बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट और नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जिसका नाम है सेरिबेलम। इस, इस सेरिबेलम को हम लोग स्मॉल brain बुलाते हैं। एंड सेरिबेलम सिचुएटेड है हमारे हेड के बैक साइड। अभी मैं आपको बोलती हूँ सेरिबेलम के बारे में। The cerebellum और the small brain is situated at the back of the head. It controls and coordinates the movement of voluntary muscles. It helps to balance the body while walking, running, cycling, and even helps to keep you in an upright position. तो आपको पता चल गया है कि सेरिबेलम का वर्क क्या है। सेरिबेलम हमारे सारे वॉलंटरी मसल्स को कंट्रोल करता है। वॉलंटरी मसल्स मतलब जो मसल्स हमारे कंट्रोल में है इसे हम लोग बोलते हैं वॉलंटरी मसल्स, और जो मसल्स हमारे कंट्रोल में नहीं है उसे हम बोलते हैं इनवॉलंटरी मसल्स। एंड कि हमारे सेरिबेलम हेल्प करता है हमारी बॉडी को बैलेंस करने में जब हम लोग वॉक करते हैं, रन करते हैं, साइकिलिंग कर, साइकिलिंग करते हैं। And three parts of the body, cerebrum, cerebellum, medulla, ये थ्री हमारे बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड आपको पता है नर्वस सिस्टम के थ्री मेन पार्ट्स क्या है? नर्वस सिस्टम के थ्री मेन पार्ट्स है brain, spinal cord and nerves, जो तीनों एक साथ मिक्स्ड होके हैं, मिक्स नहीं कनेक्टेड होके हैं। एंड हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट की तरफ एंड मेन पार्ट की तरफ, जिसका नाम है मेडुला। ये बहुत मेन है हमारे brain में।
अभी मैं आपको मेडुला के बारे में बताती हूँ। The medulla connects the brain to the spinal cord. मैंने आप लोग को बताया था ना, brain, spinal cord and nerves nervous system के मेन पार्ट्स है। एंड ब्रेन यानी हमारे मेडुला स्पाइनल कॉर्ड से जॉइन है एंड स्पाइनल कॉर्ड जॉइन है नर्व से। एंड ये भी वही बता रहे हैं। It controls involuntary actions like heartbeat and breathing. Involuntary actions मतलब जो एक्शंस जो हमें नहीं पता है, हमारे कंट्रोल में नहीं है, लाइक हार्ट बीट। क्या हम लोग हार्ट बीट को रोक सकते हैं? नहीं, हम लोग हार्ट बीट को नहीं रोक सकते हैं, मतलब वो है इनवॉलेंटरी एक्शन। एंड ब्रीथिंग को रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते हैं, है ना friends? It works even when a person is asleep. Medulla काम करता है जब हम लोग सोते हैं। जब हम लोग सोते हैं जब ही मेडुला काम नहीं करता है, मेडुला हमेशा काम करते रहता है। Proud of you medulla. It is also called brain stem. Medulla को ब्रेन स्टेम भी कहा जाता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, मैं आप लोग को एक चीज पूछना चाहती हूँ, क्या आपको पता है ब्रेन कैन नॉट फील पेन? हाँ फ्रेंड्स, बहुत अलग है ना। हमें हेडेक्स कैसे होता है? हेडेक्स कैसे होता है आप लोगों को पता है क्या? पता है तो जल्दी से कमेंट करना। हम लोग हमेशा कहते हैं हेडेक हो रहा है, हेडेक हो रहा है, लेकिन हेडेक ब्रेन में नहीं होता क्योंकि हमारा ब्रेन पेन फील ही नहीं करता। ब्रेन को पेन ही नहीं हो सकता है। अच्छा है ना फैक्ट, तो जल्दी से लाइक कर देना। एंड आपको पता है फ्रेंड्स, नर्व्स थ्री पार्ट्स पर डिवाइड हो गए हैं। First part is sensory nerves and second is motor nerves, third is mixed nerves. आप लोगों को हायर क्लासेस में तीनों के बारे में पता चल जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ब्रेन रेडी है। एंड जो आपको दिख रहा था ना लंबा वाला, वो था स्पाइनल कॉर्ड, ग्रीन कलर में मेडुला को जॉइंट होकर है हमारा स्पाइनल कॉर्ड। वाह फ्रेंड्स, देखिए हमारा ब्रेन कितना अच्छा लग रहा है। वाह, cerebrum, cerebellum, medulla, three parts together.
वाह, कितना अच्छा लग रहा है ना। आप लोग जरूर बनाना, ओके। एंड मेन मैंने तो आपको बताया ही नहीं, ये हम लोग ने एक बाउल के ऊपर किया है। अभी आप लोग वन पेपर ले लीजिए, scissor एंड थोड़े से टूथपिक्स ले लीजिए। रेक्टेंगल शेप पे आप लोग इसे कट कर लीजिए पेपर को। थ्री पार्ट्स है ना, इसलिए आप लोग थ्री रेक्टेंगल पेपर्स कट कर लीजिए कुछ ऐसे। टूथपिक्स को पेस्ट कर दीजिए हमारे पेपर के ऊपर, कुछ ऐसे पेस्ट कर दीजिए टूथपिक्स को। एंड फ्रेंड्स, आप लोग सोचते होगा कि स्पाइनल कॉर्ड्स बोन है, लेकिन स्पाइनल कॉर्ड बोन नहीं, स्पाइनल कॉर्ड तो बंडल्स मिलियंस नर्व से बना है। क्या आपको ये फैक्ट पता था? नहीं पता है ना? मैंने आप लोग को बता है, इंफॉर्मेशन दी है, तो आप लोग जल्दी से लाइक कर देना, ओके। एंड अभी थ्री पार्ट्स के लिए हम लोग ने थ्री कुछ ऐसे बना दिए हैं लेबलिंग करने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से हम लोग ने बना लिए हैं। लेबल कर दीजिए हमारे पार्ट्स को। हम लोग ने लिख दिया है सेरिब्रम, सेरिबेलम एंड मेडुला, देख सकते हो आप लोग। एंड अभी हम लोग कुछ इस तरीके से लगा देंगे। ये लग गया है मेडुला और अभी सेरिब्रम की बारी, बचा क्या है? सेरिबेलम। सेरिबेलम को भी कर दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा brain रेडी है। वाओ, एक बार brain के लिए क्लैप। कितना अच्छा बना है ना। फाइनली हमारा मॉडल रेडी हो गया है। आप लोग जरूर ट्राई करना फ्रेंड्स। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। Okay friends, bye bye friends, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज, बाय बाय।